Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो Video लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं एक ऐसे स्टॉक की जो कि फंडामेंटली काफी स्ट्रांग है और उसके फंडामेंटल्स को देख के आपका मन खरीद करेगा कि भाई अभी खरीद लो इसको, देखते ही खरीद लो। लेकिन ऐसे स्टॉक्स, ऐसे स्टॉक्स पे नजरें जरूर बनी होती है बड़े-बड़े निवेशकों की, और क्योंकि फंडामेंटली स्ट्रांग शेयर है। लेकिन अगर टाइम पे पता चल जाए कि ऐसे स्टॉक्स अब जो है इनका जो करेक्शन था वो पूरा होने वाला है, अब इनमें मोमेंटम आ रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है अंडरस्टैंड करना कि मोमेंटम कब आ रहा है। जब आप मोमेंटम को अंडरस्टैंड करते हो तो डेफिनेटली आप हाई प्रोबेबिलिटी की तरफ जाते हो, आप लो रिस्क की तरफ जाते हो। तो चलिए समझते हैं डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूंगा, आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और इस चैनल के माध्यम से आपको बहुत सारी लर्निंग्स मिलती हैं, तो अप्रिशिएट करते रहें और साथ के साथ टिप्स या रिकमेंडेशन से दूर रह के लर्निंग की तरफ जाएं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जी हां, आज हम बात कर रहे हैं TTK Prestige लिमिटेड की। इस स्टॉक पे हमारा टारगेट 10,000 का, जो कि बहुत जल्द ही अचीव हो गया था। डेट फ्री ये स्टॉक है, प्रॉफिट ग्रोथ, रेवेन्यू ग्रोथ आप देख रहे हो, अच्छे से समझ रहे हो। ये स्टॉक क्यों इंपॉर्टेंट है उसको भी देखेंगे। किचन अप्लायंसेस की दुनिया का बहुत ही बेहतरीन ये स्टॉक किचन अप्लायंसेस, आपने देखा Vidya Balan ji brand ambassador Prestige के कुकर्स की। आज मैं, आजकल मैं कहूंगा आप देखो कि बहुत बहुत ही बेहतरीन जो है प्रोडक्ट्स इसके आ रहे हैं और बहुत वाइडली यूज होता है। चाहे इलेक्ट्रिक कैटल की बात करो, गैस स्टोव्स की बात करो, प्रेशर कुकर्स की बात करो, यानी कि मिक्सर एंड ऑल की बात करो, तो बहुत सारे सेगमेंट में mixer, mixer grinder, cookware segment में प्रेस्टीज का नाम बिल्कुल है, ब्रांड है, नाम है और पॉपुलर प्रोडक्ट्स तो इसके आपने देख ही लिए हैं और जरूर आप इसको यूज भी करते होंगे। लेकिन आज ये स्टॉक आपके सामने क्यों आया है? सबसे पहले हम बात करेंगे इस स्टॉक के रेवेन्यू और प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ की। 200 करोड़ से आज देख सकते हो आप 2700 करोड़। 2016 की अगर बात करें तो 1600 करोड़ के भी नहीं था, 1500 करोड़ भी नहीं था। आज देखिए ये रेवेन्यू का ग्रोथ है। प्रॉफिटेबिलिटी जो 100 116 करोड़ थी वो 300 करोड़ के पार जा चुकी है। नंबर्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये स्टॉक को जरा समझते हैं, बहुत ही ध्यान से देखना। जी हाँ, ये आपके सामने डेली का इसका चार्ट है। जब इस स्टॉक ने भागना स्टार्ट किया था, यानी कि 2000, जब 200 SMA की लाइन को इसने पार किया था अगस्त सितंबर 2020, फिर कंसोलिडेशन दिया था। और ये 200 SMA के साइकिल को अगर आप समझ गए तो बहुत इंपॉर्टेंट ये साइकिल की अंडरस्टैंडिंग है। 200 SMA के साइकिल को समझ गए तो मैं कहूंगा ये इंपॉर्टेंट। देखिए यहां से 200 SMA की साइकिल स्टार्ट हुई, ये कंसोलिडेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर ये देखिए अगला करेक्शन, अगला करेक्शन, और ये आ गया आपके पास प्रॉफिट बुकिंग वाला टाइम।
अब आप सोचोगे कि हमें अगर प्रॉफिट बुकिंग का पता लग जाता है, एंट्री का एरिया पता लग जाता है, तो जरा देखिए ये आप आपके सारे के सारे मैं कहूँगा स्टॉप लॉसेस को जो है वो आप यहाँ पे क्या ट्रेल कर सकते हो। लेकिन अब देखिए अभी हम 200 SMA के बेयरिश साइकिल में हैं, लेकिन जरा इस कंसोलिडेशन को देखिए, जो रेंज बनी थी वो रेंज पार होती और 200 SMA फिर से पार होता हुआ नजर आ रहा है। बस यही कारण है ये स्टॉक नजरों में आया है। अब आप कहोगे यार ये 2020 का टाइम कैसे पता लगता। अब मैं आपको देखिए बहुत इंपॉर्टेंट लेवल पे लेके चलूंगा जो कि मेरे पास मंथली का लेवल है। मंथली का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट लेवल में क्यों कहता हूं, देखिए मंथली के लेवल के ऊपर फोकस करते हैं और खास करके इस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम पे। इन मंथ को अगर आप देखो तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, 4-5 महीने के कंसोलिडेशन। हम आपको बार बार कहते हैं कि इस कंसोलिडेशन, इस करेक्शन लेवल को आप समझिए। रैली करेक्शन, रैली करेक्शन, और ये करेक्शन कहां पे है? बस इस लेवल पे देख रहे हो, इस लेवल पे बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, रैली करेक्शन और फिर से रैली। अब उस बड़े लेवल की करेक्शन और कहां पे आई है? डिमांड जोन पे, डिमांड जोन पे मूवमेंट फिर से बनता हुआ दिख रहा है। बस यही कारण है ये स्टॉक रडार में आया है। अगर आप देखो कि, कि ये वॉल्यूम, ये वॉल्यूम, ये वॉल्यूम, तीन बाइंग का एरिया, इसको देखिए कहां पे है, ये लेवल, ये लेवल देखिए बाइंग का, ये लेवल कौन सी डिमांड जोन थी, ये 700 600 की लेवल की। फिर देखिए डिमांड अगली बार जो बाइंग हुई, जो बड़ी बाइंग हुई, वो यहाँ पे 880 के लेवल पे भी हुई। मतलब किसने इसमें माल खरीदा, इन जोन्स पे, इन जोन्स पे और इन जोन्स पे। और अभी फिर से ये उसी जोन में, उसी डिमांड जोन से ऊपर रैली करता हुआ नजर आ रहा है। अब बात करेंगे पुराने जोन्स की। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए सितंबर लेवल में टारगेट हमने इसका 10,000 चूज किया था। स्टॉक का प्राइस स्प्लिट हो गया, जिसकी वजह से आप देख रहे होगे कि प्राइस में काफी मतलब 1/10 का स्प्लिट है। टारगेट 10,000 का चूज किया था, लेकिन ये कहां तक गया, ये स्टॉक गया 12,000 के पार। आपको हो गया वाह, 1200 दिख रहा है ना, स्टॉक का स्प्लिट हो गया, ये कारण आपको बता रहे हैं देखिए। और ये देखिए बिल्कुल ये सितंबर का वीडियो है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको जरूर दूंगा ताकि आप देखेंगे। टारगेट छुपा हुआ शेयर माला माल कर देगा। देखिए पोर्टफोलियो स्टॉक, क्योंकि स्ट्रॉन्ग क्वालिटी वाला स्टॉक भी है। और ये देखिए जब वापस रैली स्टार्ट हुई थी जनवरी 14 2021 के इस वीडियो को देखोगे उस टाइम पे टारगेट, इनिशियल टारगेट, नजदीकी टारगेट 7500 का क्यों रखा गया था वो भी आप देख सकते हो। अब जनवरी 14 में मैं आपको लेके चलता हूं और रिलेट करने की कोशिश करना उस पार्ट को, रिलेट करने की कोशिश करना उस पार्ट को। डेली टाइम फ्रेम पे हम चलेंगे जनवरी 14 को और आप खुद रिलेट कर पाओगे इस पार्ट को। ये देख रहे हो जनवरी 14 ये लेवल था, देखिए ये लेवल कंसोलिडेशन देखिए बिल्कुल टाइट ब्रेकआउट के नियर, फिर देखिए क्या रैली आई, फिर उसके बाद तो आपने देखा ही। अब प्रॉफिट बुकिंग की बात करते हैं, देखिए आपके सामने पूरे वीडियो जाए प्रॉफिट बुकिंग को देखिए, जैसे टारगेट हमारा 10,000 प्लस अचीव हुआ, ये 12,000 का इंतजार नहीं, वो ऊपर तो भाई और लोगों को ट्रैप करने के लिए वो 12,000 तक लेके जाया गया ताकि आप कहोगे अरे और ब्रेकआउट आ गया और खरीद लो। जरा देखना यहाँ पे टारगेट 10,000 प्लस प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट। क्यों? क्योंकि हमारा टारगेट यहाँ पे 10,000 प्लस का यहाँ पे था इजिली। लेकिन अब देखोगे अक्टूबर 19 2021 का ये वीडियो प्रॉफिट बुकिंग वाला, अक्टूबर 19 के Video में मैं जब आपको लेके चलूंगा, आप ध्यान से देखना, इसको कहते हैं लिक्विडिटी ग्रैब। अभी मैं आपको दिखाऊंगा, देखिए अक्टूबर की अगर मैं Video देखूं तो ये देखिए अक्टूबर 19 10,000 प्लस का, यहीं पे इसने टारगेट हमारा पूरा कर दिया था। इसके बाद जो भी मूव है आप क्लियर कट खुद देख सकते हो, ये, ये टारगेट पूरा हो गया 10,000 प्लस का। अब इस मूव को अगर देखोगे ये तो फिर अभी आप कहोगे यार ये मूव जो है बढ़िया है, फिर से सेलिंग हुई। अब लेकिन ये मूव देखिए, जो ओल्ड हाइज के अराउंड का जो मूव है, देखिए ये लिक्विडिटी एरिया। अब इस लिक्विडिटी एरिया की ग्रैबिंग को समझते हैं। देखिए क्या हुआ, प्राइस इसको पार गया, पार करने के बाद जो ब्रेकआउट और पुल बैक की तैयारी होती है, जिसे हम बार बार आपको कहते हैं, देखिए क्या हुआ, कहां तक गया, 1275, कहां से 1150 से, एक ही दिन में देख रहे हो 1150 और 1275 कितना स्प्रेड, अगर आप देखोगे तो 1175 से कहां तक गया देखिए, फिर फॉल तो लाजमी है, ये ही है लिक्विडिटी ग्रैब। तो मतलब ये प्राइस जो, जो पहुंचाया गया, खास करके इस लेवल से ऊपर आप देख रहे हो जो ये प्राइस लेके जाया गया, इसका कारण था क्या, माल बेचना है, जबरदस्त तरीके से बेचना है, प्रॉफिट बुकिंग करनी है, उसके लिए प्राइस को ऊपर लेके जाया गया। फिर देखिए अब आप, ये आपका लो टूटा, लोअर हाई 200 SMA टूटा और नीचे आ गया, कहां तक आ गए, 750 तक। अगर आप पूरे के पूरे इस लेवल को देखोगे आप कहोगे यार ये तो बहुत ही नीचे आ गया, देख रहे हो इस पार्ट को, तो ये समझना जरूर है प्रॉफिट बुकिंग टारगेट्स। अब हम बात करेंगे आगे की। अब ये स्टॉक एक बहुत टाइम से इसने क्या बनाई, एक रेंज, रेंज जब इसने बनाई तो अब ये रेंज के को पार करने की तैयारी कर रहा है। क्या कर रहा है, रेंज को पार करने की तैयारी। अब इस रेंज को देखिए, इस रेंज को देख रहे हो, और इस रेंज में इस कंसोलिडेशन पार्ट को देखिए, एक इंटरनल रेंज भी आपको दिखाते हैं। देखिए ये इंटरनल रेंज, अब आपको यार वाओ ये लेवल देखिए, अब ये धीरे धीरे तैयारी हो रही है। ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं करेंगे अभी इससे, इससे जो एक्सपेक्टेशन होगी वो एटलीस्ट इन लेवल्स की, फिर या ये, ये जो लिक्विडिटी एरिया ग्रैब हुए तो इन लेवल्स की, ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं, धीरे धीरे इन लेवल्स की। और इस लेवल पे भी ब्रेकआउट के बाद आप देखोगे इस लेवल से यहां तक जाना, फिर एक करेक्शन आना, तो बहुत इंपॉर्टेंट ये स्टॉक आने वाले टाइम पे। ज्यादा एक्सपेक्टेशन अभी नहीं होगी क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग हैवी हुई थी, 200 SMA से हम के नियर हम कंसोलिडेट कर रहे हैं, that is a positive aspect. फिलहाल वाइंड अप करता हूं Video को और उम्मीद करता हूं आपको समझ में जरूर आओगा। Video अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए। और प्राइस एक्शन की ये 200 SMA की जो साइकिल के बारे में हमने बात किया है वो आपको काफी डिटेल में प्राइस एक्शन सीरीज में बता रखा है। और ये देख सकते हो आप प्राइस एक्शन सीरीज के 200 SMA की साइकिल, बहुत इंपॉर्टेंट ये Video है, इनको जरूर देखें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। 200 SMA की रेगुलर बेस की साइकिल्स को हम एंजॉय करते हैं इंट्राडे टाइम फ्रेम पे भी इसी तरीके की। And thank you, thank you for watching the video.